ये हो गया बेसिक मेथड, लेकिन ऐसे नहीं करना है। ऐसे सवालों को आपको सेकंडों में उड़ाना है एकदम। देखो कैसे, समझना मेरी बात को। ऐसे सवालों को आप उड़ाओगे smart approach के साथ सेकंडों में। इतना नहीं करना आपको पेपर में बैठ के, इतना बिल्कुल भी नहीं करना है। आप बोलोगे सर देखो इसका smart approach क्या होता है, आपको लिखना है, देखो कुछ नहीं करना, ठीक है, आपको सीधा एक लाइन में लिखना। देखो ये परसेंट है 48 और ये परसेंट कितना है 36 है, है ना। आप बोलोगे सर देखो जो 36 परसेंट लेकर आ रहा है वो कितने परसेंट से फेल हो जा रहा है, 32 नंबर से, यानी उसको 32 नंबर देना है, ठीक है। जो 48 लेकर आ रहा है वो कितने से पास हो जा रहा है, चौंसठ से, उसमें से इसको घटा देना है। देखते चलो यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना, सीधा एक लाइन में अपना आंसर देना है और वो कैसे देना है वो देखो। आपको बोलना है देखो ये छत्तीस परसेंट है और ये अड़तालीस परसेंट है, इन दोनों का अंतर लिखो। याद रखो परसेंट का अंतर लिखना है, अड़तालीस और सोलह, अड़तालीस और छत्तीस, अड़तालीस और छत्तीस का अंतर कितना हो गया, अड़तालीस और छत्तीस का अंतर हो गया बारह। तो आप बोलोगे सर बारह परसेंट, ये बारह परसेंट किसके बराबर होगा बताओ जल्दी से। तो इन दोनों का अंतर लिखना है, ये परसेंट और परसेंट वाले का क्या लिखना है, अंतर लिखना है, इनका अंतर लिखना है और इनका अंतर बराबर होगा ये दोनों के जोड़ के, ये दोनों के जोड़ के। आप ऐसे समझो इनका अंतर बराबर होगा ये दोनों के जोड़ के, चौसठ और बत्तीस यानी बारह परसेंट बराबर होगा किसके, छियानवे के। बारह परसेंट बराबर होगा किसके, छियानवे के। तो आप बोलोगे सर एक परसेंट जो बराबर है वो कितने के, बारह से काटो आठ बार में, तो एक परसेंट बराबर है किसके, हमारे आठ के। समझ रहे हो, एक परसेंट बराबर हो गया किसके, आठ के बराबर हो गया, ठीक। समझ रहे हो मेरी बात को। सीधा एक स्टेप लिखना है, क्या लिखना है, अड़तालीस और छत्तीस का अंतर बारह और चौसठ और बत्तीस का जोड़ यहाँ पर छियानवे, बारह परसेंट छियानवे तो एक परसेंट आठ, या ऐसे भी कह सकते हो आठ नंबर एक परसेंट के बराबर, आठ नंबर एक परसेंट के बराबर। कोई दिक्कत की बात यहाँ पर, ठीक है। जो व्यक्ति छत्तीस परसेंट नंबर लाता है वो कितने अंकों से फेल हो जाता है, बत्तीस नंबर से फेल हो जाता है। आठ नंबर अगर एक परसेंट के बराबर होता है तो सोलह नंबर दो परसेंट के बराबर होता है, चौबीस नंबर तीन परसेंट के बराबर होता है और बत्तीस नंबर वो फेल कितने से हो रहा है, बत्तीस नंबर से, यानी वो चार परसेंट से फेल हो रहा है। आठ नंबर एक परसेंट, सोलह नंबर दो परसेंट, तो बत्तीस नंबर चार परसेंट, यानी वो बंदा छत्तीस परसेंट ला रहा है और चार परसेंट से फेल हो जा रहा है, तो छत्तीस और चार चालीस परसेंट जो होगा वो उसका पास मार्क्स होगा, ठीक है। एकदम एक लाइन में आंसर दे पाओगे, कोई दिक्कत की बात नहीं। तो पासिंग परसेंटेज पूछा है तो कितना बताओगे, सीधा सौ बताओगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट सवाल देखो यहाँ पर, नेक्स्ट सवाल आपका बोला गया है 99।
सेम कंसेप्ट पर एकदम सेकंडों सेकंडों में बोला गया है, जब किसी छात्र ने 40 परसेंट अंक प्राप्त किए तो 20 अंकों से असफल हो जाता है, लेकिन वह 48 परसेंट अंक प्राप्त करता है तो 44 अंकों से उत्तीर्ण हो जाता है। तो बताओ प्रतिशत क्या होगा? एकदम लाइन है, देखो परसेंट वाले को परसेंट वाले के साथ घटाना है, तो 48 में से 40 को घटाओ, कितना आएगा? 8 परसेंट आएगा, बराबर हो जाएगा। बाकी दोनों को जोड़ दो, इसका 20 जोड़ो और इसका कितना जोड़ो, 44 जोड़ो, 44 और 20 कितना होता है, चौसठ होता है। आप बोलोगे सर 8 परसेंट का मान चौसठ, तो 1 परसेंट का मान कितना हो जाएगा, 1 परसेंट का मान 8 हो जाएगा। या आप ऐसे बोलोगे 8 नंबर 1 परसेंट के बराबर है, ठीक है, 8 नंबर 1 परसेंट के बराबर है। ये छात्र जो है देखो, आप ऐसे समझ सकते हो कि एक छात्र है जो 40 परसेंट अंक ला रहा है और 8 नंबर से फेल हो जा रहा है। दूसरा छात्र ऐसा है जो 48 परसेंट नंबर ला रहा है और कितने से फेल हो जा रहा है, तो आप बोलोगे वो 44 नंबर से पास हो जा रहा है। समझ रहे हो मेरी बात को, ठीक है। यानी पासिंग से ये 8 नंबर कम लेकर आ रहा है और ये पासिंग से 44 ज्यादा लेकर आ रहा है। बोला गया है पासिंग परसेंटेज ज्ञात करिए। 8 परसेंट का मान कितना है, देखो 8 नंबर 1 परसेंट के बराबर, किसी का भी एक निकाल दो यहाँ पर, ठीक है। ये 20 नंबर से फेल हो गया ना, ये 20 नंबर से फेल हो गया है देखो। तो समझो मेरी बात को, मैं आपसे क्या कहना चाहता हूं। ये व्यक्ति 40 परसेंट लाकर 20 नंबर से फेल हो गया। आप बोलोगे सर देखो 8 नंबर 1 परसेंट के बराबर, 8 नंबर 1 परसेंट के बराबर कितना नंबर निकालना है, 20 नंबर निकालना है। देखो तो 8 नंबर 1 परसेंट के बराबर, फिर 8 नंबर फिर 1 परसेंट के बराबर, और 8 का आधा यानी 4, ये हो जाएगा 0.5 परसेंट के बराबर, यानी 8 8 16 4 20, 20 नंबर कितने परसेंट के बराबर, 20 नंबर ढाई परसेंट के बराबर, 20 परसेंट ढाई परसेंट के बराबर, ठीक है। तो ये व्यक्ति जो है 40 परसेंट नंबर ला रहा है और 20 नंबर से फेल हो जा रहा है, यानी ढाई परसेंट से फेल हो जा रहा है। तो पास होने के लिए वो 40 परसेंट भी लाना पड़ेगा और वो ढाई परसेंट भी लाना पड़ेगा। साढ़े बयालीस जो होगा वो करेक्ट उत्तर होगा। बहुत अच्छे, सबका आंसर आ चुका है D D D D D. फिर से समझ लो, ठीक है, यहां पर 48 और 40 का अंतर कितना होगा, 8 परसेंट, और बाकी 44 और 20 का जोड़ कितना होगा, चौसठ। एक परसेंट आठ नंबर के बराबर या 8 नंबर एक परसेंट के बराबर। हमें चाहिए 20 नंबर। आप ऐसे भी बोलते हो, देखो 8 नंबर जो है वो एक परसेंट के बराबर है, तो 20 नंबर कितने के बराबर होगा, तो एक बटे आठ इंटू बीस, ढाई परसेंट आ जाएगा, आ जाएगा। ढाई परसेंट वो लाएगा तो पास हो जाएगा। 40 परसेंट आ रहे थे, ढाई और लेकर आ जाएगा तो बयालीस दशमलव पांच प्रतिशत पे वो जो है वो पास हो जाएगा, 42.5 परसेंट, ठीक है। कोई दिक्कत की बात यहां पर, कोई परेशानी की बात? तो आगे के सवाल हम नेक्स्ट क्लास में जो है वो हल करेंगे। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे कल की क्लास में, और कल की क्लास में यहाँ पर शॉर्ट भी बता दूंगा मैं।